18 साल का लड़का अमित अपने कमरे में बैठकर आईपीएल का मैच देख रहा था। उसके मोबाइल पर एक कॉल आता है और वह लड़का अपने घर के नीचे जाता है और उसके बाद लड़का गायब हो जाता है। दो दिन के बाद तीसरे दिन लड़के की बॉडी मिलती है घर से 22 किलोमीटर दूर, और जो शव था वो सड़ चुका था। उसका चेहरा देखकर कोई पहचान नहीं सकता था, लेकिन कपड़ा देखकर परिवार वालों ने पहचान लिया। कहानी निकलकर सामने आई कि अमित अपने बगल की गांव की लड़की से प्यार करता था, वह लड़की भी प्यार करती थी। दोनों के बीच अफेयर चल रहा था और लड़की के भाई तथा भाई के दोस्तों ने मिलकर अमित का यह हाल कर दिया। Chhapra की पूरी कहानी है, आगे आपको हम पूरी कहानी सुनाएंगे। यह भी बताएंगे कि पुलिस ने कैसे तीन दिन में अमित के शव को बरामद किया और उसके बाद आरोपियों को अब पकड़ने के लिए पुलिस लगातार काम कर रही है। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप Janta Junction देख रहे हैं। सबसे पहले अमित का फोटो देखिए। 18 साल का यह लड़का अमित अब दुनिया में नहीं है, दुनिया छोड़कर अमित जा चुका है। अब होता क्या है तो अमित अपने बगल की गांव के एक लड़की से प्यार कर रहा था, लड़की भी प्यार करती थी, दोनों बातचीत करते थे। दोनों के अफेयर के बारे में लड़की के भाई को पता चलता है। लड़की का भाई अपने दोस्तों के साथ आता है, जैसा कि अब तक आरोप लगा है, और लड़के को मतलब कि अमित को उठाकर लेकर वह चला जाता है। अब इसकी कहानी घर वाले बताते हैं कि अमित उस दिन अपने कमरे में बैठकर आईपीएल देख रहा था। आईपीएल का मैच देखते देखते उसके मोबाइल पर एक कॉल आया। देर रात हो चुकी थी। मोबाइल पर बात करते हुए अमित अपने घर से नीचे उतरा। अब अमित बात करते हुए नीचे उतरता है और उसके कुछ देर के बाद जब वह वापस घर नहीं लौटा तो छानबीन शुरू हुई। अमित से बात नहीं हो पा रही थी फोन पर, परिवार वालों को चिंता हुई, पूरी रात छानबीन हुई, अमित का कुछ पता नहीं चला और इसके बाद पुलिस को मामला, पुलिस तक मामला पहुंचा। पुलिस ने अमित का कॉल डिटेल निकाला, पता चला कि अमित से जिससे बात हुई थी उन दो लड़कों को पकड़ा गया। उन दो लड़कों के बातचीत के आधार पर पुलिस ने अमित का बॉडी को जब बरामद किया तो उसकी हालत ऐसी थी कि वो सड़ चुका था, कोई चेहरा देखकर पहचान नहीं पाता, मतलब कि बॉडी को देखकर लोग वहां पर खड़े नहीं हो पाते, यहां पर ऐसी स्थिति हो गई थी। और अंदाजा लगाया गया कि जिस रात अमित गायब हुआ उसी रात अमित को खत्म कर दिया गया। अब आरोप लगा, कहानी निकलकर सामने आई कि 18 साल का अमित अपने गांव के बगल की एक लड़की से प्यार करता था। पूरा का पूरा मामला मढ़ौरा थाना क्षेत्र का है। अब बगल के गांव की लड़की के भाई को पता चला, भाई अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर अमित को ठिकाने लगाने आता है और अमित को ठिकाने लगा भी देता है। और इस वक्त की स्थिति जो मीडिया रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है उसके अनुसार दोनों गांव में पुलिस बल की तैनाती है, पुलिस कैंप कर रही है। दोनों गांवों का माहौल उग्र है, मतलब कि गांव के लोग उग्र हैं। अमित को अ- अ- अमित अब इस दुनिया में नहीं रहा, अमित को मारने वाले बगल के गांव वाले हैं। इस बात को लेकर पुलिस दोनों गांवों में कैंप कर रही है, पुलिस लोगों को काबू में रखने की कोशिश कर रही है और वहां पर पूरा का पूरा माहौल जो है वो उबाल मार रहा है। फिलहाल Chhapra के सारण जिले के जो मढ़ौरा थाना क्षेत्र है वहीं का पूरा का पूरा मामला है, जहां पर 18 साल का अमित अब हम लोगों के बीच में नहीं है, इस दुनिया में नहीं है, क्योंकि वो बगल के गांव की लड़की से प्रेम करता था, प्यार करता था और इसी चक्कर में, इसी अफेयर के कारण अमित अब इस दुनिया में नहीं रहा। फिलहाल पुलिस मामले की छानबीन कर रही है, पता पुलिस को काफी कुछ चल चुका है। अब असली आरोपियों को पकड़ने के लिए पुलिस लगातार पीछे पड़ी है। आगे कुछ और जानकारी, कुछ और नया अपडेट अगर निकलकर सामने आता है तो हम आप तक पहुंचाएंगे। अब तक की जो जानकारी थी कि दोनों गांवों में माहौल ठीक नहीं है, पुलिस वहां पर कैंप कर रही है, तमाम जानकारी हमने आपको दे दी है। आपकी प्रतिक्रिया इस पर क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी, जो भी और नया अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।